पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। देश भर में जहां एक तरफ राम मंदिर के निर्माण को लेकर चर्चाएं तेज हैं, राम मंदिर के उद्घाटन पर जो भारतीय जनता पार्टी है उसने पूरी तैयारी कर रखी है। एक तरफ राम मंदिर के उद्घाटन में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। Bihar हो, उत्तर प्रदेश हो या फिर हिंदी पट्टी के तमाम जो जगह हैं जहां से लोग राम मंदिर के उद्घाटन में जा रहे हैं और वहां पर एक बड़ी तैयारी की जा रही है। तो उधर दूसरी तरफ अगर बातचीत करें तो Bihar की राजनीति की करवटें पल पल बदल रही हैं। तेजस्वी यादव को लेकर बड़ा फैसला होने की उम्मीद जताई जा रही है। एक तरफ 2024 के चुनाव आते ही आपको बता दें कि लोकसभा 2024 की तैयारी शुरू हो गई है। इंडिया गठबंधन हो या फिर एनडीए, अपने अपने स्तर से तैयारी शुरू कर रही है और इस तैयारी के बीच में जो स्थितियां उत्पन्न हो रही हैं, ईडी और सीबीआई की चर्चा बार-बार हो रही है। इस क्रम में आपको बता दें कि तेजस्वी यादव पर बड़ा फैसला होने की उम्मीद जताई जा रही है। सुप्रीम कोर्ट में तेजस्वी पर आपराधिक माम हा-, हानि पर जो मामले थी वो सुनवाई फिलहाल टल गई है। यानी कि एक तरफ 22 जनवरी को जहां रामलला के प्राण प्रतिष्ठान होंगे, वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव के भाग्य का फैसला होने वाला है। तेजस्वी यादव ने राम को लेकर बड़ा विवादित बयान दे दिया था। इस बयान की चर्चा खूब हुई थी। ये मामला क्या है तो केवल गुजराती ही ठग हो सकते हैं वाले बयान पर उनके खिलाफ आपराधिक अवमानना का केस दर्ज कराया गया है। हालांकि तेजस्वी यादव की तरफ से गुजरात की अहमदाबाद कोर्ट को सूचित किया गया था कि उन्होंने उनके खिलाफ आपराधिक मामले, मामले को ट्रांसफर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। लेकिन अब देखिए 22 जनवरी को बड़ी सुनवाई होगी। इस मामले में फिलहाल निचली अदालत की कार्रवाई पर रोक है। कोर्ट में तेजस्वी यादव की तरफ से पेश हुए वकील कपिल सिब्बल ने ये बातें रखी हैं और तेजस्वी यादव पर बड़ा फैसला 22 जनवरी को हो सकता है। दरअसल Bihar की राजनीति गर्म है। नीतीश कुमार के फैसले पर सब कुछ निर्भर करता है और नीतीश क्या फैसला लेते हैं इस पर तेजस्वी यादव का भी भाग्य डिपेंड करता है। तेजस्वी को कुर्सी सौंपते हैं या नहीं, ये देखना बड़ा दिलचस्प हो जाता है। हालांकि अब देखिए ईडी और सीबीआई की दबस, दबिश जो है वो बढ़ चुकी है। तेजस्वी यादव के भाग्य का फैसला 22 जनवरी को होगा। केवल गुजराती ही ठग होते हैं, ये बयान देकर तेजस्वी यादव फंस गए हैं और उन पर एक बड़ी कार्रवाई होने की जो उम्मीद है, बड़ी कार्रवाई होने की जो बात कही जा रही थी वो इस वक्त हो सकती है। जो भी अपडेट होगा लगातार Bharat Live के माध्यम से हम आपको बताते रहेंगे। देखते रहिए हमारा चैनल।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।